Hello everyone, welcome to Market Mastery और शुरू करते हैं कल के मार्केट आउटलुक के साथ। सबसे पहले देखेंगे कि NIFTY में आज क्या हुआ मार्केट में। तो NIFTY ने करीबन 84 पॉइंट्स पॉजिटिव क्लोजिंग दी है फ्यूचर ने और स्पॉट ने 71 पॉइंट्स। तो सबसे पहले देखेंगे NIFTY 50 का डेली चार्ट। अब इसमें हम लोग देख सकते हैं कि कल का जो कैंडल था, आ, कल हमने बात किया था जिसमें हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं ये एक सप्लाई जोन है, ये एक स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन था और इसको ब्रीच किया मार्केट ने। और अभी हमें लग रहा है कि नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है NIFTY का वो सीधा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास, चौबीस नौ सौ बहत्तर दिखा रहा है, मतलब वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे एक NIFTY रेजिस्टेंस ले सकता है। तो हमारा कल के लिए आइडियल स्ट्रेटेजी रहेगा कि अगर मार्केट ऊपर जाता है, मतलब जो पॉसिबिलिटी हमें लग रही है, तो उसके हिसाब से अगर हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास अगर NIFTY मिलती है तो हमें वहाँ पे एक सेल पोजीशन बना सकते हैं हम लोग, एक 50 से 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके। और ये जो लेवल है twenty four nine eighty, twenty five thousand, इसको अगर डिसिसिवली क्रॉस करता है मार्केट एक काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ, तो हमें पोजीशन लॉन्ग साइड में बनानी चाहिए। और अगर हम लोग इसको आवरली चार्ट्स पे देखते हैं तो देखिए आवरली चार्ट्स पे भी NIFTY में स्ट्रेंथ हमें दिखाई दे रही है जो कि काफ़ी अच्छी है, लेकिन 25,000 एक मेजर रेजिस्टेंस हमें पकड़ के चलना पड़ेगा। वहीं अगर NIFTY कल की एक्सपायरी है ट्वेंटी सेकेंड अगस्त की, तो वहाँ पे भी हम लोग देखते हैं तो 24,700 पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें दिखाई दे रहा है, वहाँ पे काफ़ी अच्छी पुट राइटिंग हुई। उसके मुकाबले 24,800 पे काफ़ी कम है, लेकिन 25,000 पे देखिए कि 25,000 में मेजर कॉल राइटिंग हुई, जो हमें एक जो लंबा बार दिखाई दे रहा है उसमें हमें साफ साफ पता चल रहा है कि 25,000 पे काफ़ी रेजिस्टेंस है। वहीं सपोर्ट हमें चौबीस सात सौ, चौबीस छः सौ, चौबीस पाँच सौ पे दिखाई दे रहा है। तो अब देखेंगे हम लोग bank NIFTY कि bank NIFTY ने कैसे परफॉर्म किया है आज NIFTY के मुकाबले। और आज bank NIFTY का परफॉर्मेंस कंपैरेटिवली अलग ही चल रहा था, मतलब NIFTY आज पॉजिटिव में क्लोजिंग दी है और bank NIFTY ने नेगेटिव में क्लोजिंग दी है। आज bank NIFTY ने करीबन स्पॉट ने 117 पॉइंट नेगेटिव क्लोजिंग दिया है। और हम लोग देख सकते हैं कैंडल में पता चल रहा है ये जो बॉलिंजर बैंड का मिड पॉइंट मिड पॉइंट है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस bank NIFTY फेस कर रहा है। हाउएवर देखेंगे कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये एक सप्लाई जोन है और मोस्ट प्रोबेबली bank NIFTY को थोड़ा सा NIFTY के साथ चलना पड़ेगा और ये इसको ब्रिज कर सकता है कल। और अदर डेटा इसमें सपोर्ट कर रहा है कि नहीं वो देखेंगे हम लोग। तो आवरली चार्ट्स पे देखेंगे तो देखिए काफ़ी शानदार है, हमें लग रहा है कि वो एक सपोर्ट सप्लाई जोन है, लेकिन यहाँ पे जो मेजर रेजिस्टेंस है वो 51,000 के आसपास ही है। तो हमें लगता है 51,000 अगर डिसिसिवली क्रॉस करेगा तो bank NIFTY में काफ़ी बेहतरीन पॉजिटिव साइड में मूवमेंट दिखाई दे सकती है। हम लोग को देखना पड़ेगा 28 अगस्त का काफ़ी है, मतलब 51,000 में मेजर रेजिस्टेंस है और सपोर्ट दिखाई दे रहा है 50,500 के आसपास। तो जो भी है bank NIFTY में मूवमेंट है हम लोग कल ही प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अगर समझ लीजिए साइडवेज ओपन होता है bank NIFTY तो हमें लॉन्ग पोजीशन बनानी चाहिए और हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 50,300 के आसपास। और लॉन्ग पोजीशन बनाने के बाद अगर यहाँ पे भी मतलब 51,000 अगर डिसिसिवली क्रॉस करता है वो अपर साइड में, तो डेफिनेटली हमें और लॉन्ग पोजीशन ऐड करनी चाहिए bank NIFTY में। तो कल के लिए इतना ही। Thank you for watching, please do subscribe our channel.